Welcome back to my YouTube channel World Literature. आज जो टॉपिक हम लोग डिस्कस करने वाले हैं वो है the sisters by James Joyce. ये जो एक शॉर्ट स्टोरी है जिसको हम डिस्कस करेंगे। इस पे ऑलरेडी एक लेक्चर जो है वो मैंने बनाया है, उसका लिंक जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज हम इसको डिटेल से डिस्कस और करेंगे, साथ ही साथ इसके important questions exam point of view से उसको भी हम लोग डिस्कस करेंगे। सबसे पहले अपना लेक्चर जो है वो हम लोग स्टार्ट। सिस्टर्स जो कि एक शॉर्ट स्टोरी है, इनकी कलेक्शन थी James joyce की dubliners, ये उसमें पब्लिश हुई थी। इनकी collection Irish Homestead thirteen August nineteen zero four में ये पब्लिश हुई थी, लेकिन इनकी जो स्टोरी the sisters है इसको इन्होंने रिवाइज किया था और इसको अगेन जो पब्लिश करवाया था वो नाइनटीन फोर्टीन में करवाया था। इसके बाद अपने राइटर को अगर हम लोग डिस्कस करें, james joyce, जिनकी बर्थ हुई थी एटीन एटी टू में, इनकी डेथ हुई थी नाइनटीन फोर्टी वन में। आयरिश नॉवेलिस्ट थे, पोइट थे एंड लिटरेरी क्रिटिक थे। James joyce की अगर बात की जाए तो इन्होंने मॉडर्निस्ट एवन गार्ड जो मूवमेंट थी उसमें अपना कंट्रीब्यूशन दिया। एवन गार्ड मूवमेंट जो कि आर्ट के हवाले से बहुत ज़्यादा पॉपुलराइज्ड हुई थी। इनको इन्फ्लुएंशियल राइटर माना जाता है ट्वेंटी सेंचुरी का। फर्दर अगर हम लोग अपने वर्क की तरफ आएँ तो उनके करेक्टर्स को हम लोग डिस्कस करते हैं। आज की जो शॉर्ट स्टोरी है हमारी the sisters, उसमें सबसे पहला हमारा करेक्टर है दी बॉय, जो कि हमारा नरेटर है। इसका कोई नेम नहीं स्टोरी में मेंशन किया गया। उसके बाद जेम्स फ्लिन जो कि फॉर्मर प्रीस्ट है, और एलिजा फ्लिन जो कि सिस्टर है जेम्स फ्लिन की, नैनी फ्लिन जो कि सेकंड सिस्टर है जेम्स फ्लिन की। जेम्स फ्लिन जो कि खुद एक प्रीस्ट है, उसकी अब दो सिस्टर्स हैं, Eliza Flynn and Nanny Flynn. इसको जो टाइटल वो the sisters का क्यों दिया गया है, वो इन्हीं दो सिस्टर्स की वजह से दिया गया है, जिसको हम आगे जो है वो डिस्कस भी करेंगे। उसके बाद कैरेक्टर्स हमारे पास ओल्ड कटर आ जाता है, aunt of the boy and uncle of the boy. ये कुछ कैरेक्टर्स हैं जिनको हमने देख लिया है। अब आते हैं अपनी summary की तरफ। अगर हम लोग summary को स्टार्ट करें, स्टोरी जो है वो स्टार्ट कैसे होती है कि एक दिन होता क्या है कि डिनर का टाइम है। डिनर के टाइम पे जो है वो ओल्ड बॉय जो कि नरेटर है हमारे, उसका अंकल और ओल्ड कटर आपस में बैठे इनकी डिनर पे जो है वो डिस्कशन हो रही है। अब डिस्कशन किसके बारे में हो रही है, वो प्रीस्ट के बारे में हो रही है। अब जिसको जो प्रीस्ट में ऑलरेडी आपको करेक्टर्स में बता दिया है। अब उस प्रीस्ट की जो है ना वो डेथ हो जाती है। पहले उसको पैरालिसिस होता है, पैरालिसिस के बाद जो है वो उसकी डेथ हो जाती है और उसकी डेथ को ये डिस्कस करते हैं। अब नरेटर का जो प्रीस्ट के साथ रिलेशनशिप है वो एज अ फ्रेंड का है, मीन्स कि वो उसके बहुत ज़्यादा क्लोज है, और नरेटर और जो प्रीस्ट है वो आपस में बहुत सारा एजुकेशनल डिस्कशन भी होती है, रिलीजियस डिस्कशन भी होती है, और जो नरेटर है वो जाके टबैको देता है प्रीस्ट को। तो ये डिस्कशन होती है, इसकी डेथ हो जाती है और सभी जो अब यहाँ पे घर वाले बैठे हुए हैं, इस नरेटर के अंकल, आंट और ये ओल्ड कटर, ये एक्सपेक्ट करते हैं कि नरेटर का कोई रिस्पॉन्स आएगा उसकी डेथ पे, बट जो नरेटर है वो खामोश रहता है। अब जो ओल्ड कटर है वो जो है ना नरेटर और जो प्रीस्ट है उन दोनों के रिलेशनशिप को डिसअप्रूव करता है, उसको क्रिटिसाइज़ करता है, उसको कहता है कि तुम एक यंग मैन हो, एक यंग बॉय हो, तुम्हें चाहिए कि तुम जो है ना वो जाके बाय गेम्स खेलो, एजुकेशन लो, ना कि ये इन रिलीजियस कामों में पड़ जाओ, या फिर जो आजकल का जो चर्च है या फिर जो तुम प्रीस्ट के साथ एक तुम्हारी फ्रेंडशिप है उसको चलाओ। तुम्हें चाहिए कि तुम अपनी जो वर्ल्डली लाइफ है उसको एंजॉय करो। अब जो नरेटर है उसको इस बात पे काफ़ी गुस्सा आता है कि ये जो मेरा और प्रीस्ट का रिलेशन है इन दोनों को क्रिटिसाइज़ क्यों कर रहा है ये ओल्ड कटर। एक्चुअली में ओल्ड कटर जो है ना, वो ओल्ड कटर जो है वो प्रीस्ट को कुछ अच्छा पर्सन जो है वो नहीं मानता है, और प्रीस्ट की जो रेपुटेशन है इस विलेज में वो भी कोई ख़ास अच्छी नहीं है। बट जो नरेटर है हमारा बॉय, वो उसको काफ़ी ज़्यादा रिस्पेक्ट देता है, उसके काफ़ी ज़्यादा क्लोज है और काफ़ी ज़्यादा उसको मानता है प्रीस्ट को। नरेटर जो है वो उस पुराने वक्त को याद करता है जो प्रीस्ट के साथ उसका गुजरा होता है कि वो उसको स्नफ पैकेट्स खोल के देता था, या उसको टबैको अपनी आंट से लेकर जाकर देता था। इन सब चीज़ों को वो रिमेंबर करता है। अभी जो प्रीस्ट इसको एजुकेशन देते थे ना रिलीजियस, ये उसके बारे में अनसर्टन था। इसको यकीन नहीं था कि जो मुझे एजुकेशन इस प्रीस्ट ने दी है, रिलीजियस जो भी मुझे चीज़ें सिखाई हैं, ये मेरी लाइफ में मुझे कभी काम आएंगी कि नहीं। नरेटर थोड़ा सा यहाँ पे डाउटेड हमें नज़र आता है। उसके बाद क्या होता है कि जो फादर फ्लिन है उसने जितनी भी इसको रिलीजियस चीज़ें बताई होती हैं थोड़ी कॉम्प्लिकेटेड करके बताई होती हैं, लेकिन जो हमारा नरेटर है उसको तो वो सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा सिंपल लगती हैं। फिर स्टोरी में अब और उसकी आंट जो है ना वो अब प्रीस्ट के घर पे जाते हैं, जहाँ पे प्रीस्ट की जो है ना वो लाश पड़ी होती है, मीन्स कि उसको कफन वगैरह दिया जा चुका होता है और अब वहाँ पे जो है ना वो प्रेयर चल रही होती है। अब ये भी वहाँ पहुँचते हैं, वहाँ जाके प्रे करते हैं और ये जब प्रे करने की कोशिश करता है तो उसके कानों में बहुत सारे लोगों की प्रेयर्स की आवाज़ें जो है ना वो पड़ती हैं, तो इसको वो जो है ना वो डिस्ट्रैक्ट करती हैं। होता भी ये है कि ये दोनों जाकर नैनी एंड अलीज़ा से मिलते हैं, इसकी आंट और नरेटर। वहाँ पे जाके ये डिस्कशन करते हैं। ये फिर जो है वो अपने फादर प्री जो फादर प्रीस्ट है उसके बारे में बताती हैं कि किस तरह का इनका जो ब्रदर था। ये दोनों सिस्टर्स जो हैं नैनी एंड अलीज़ा अपना जो गम है वो शेयर करती हैं नरेटर और उसकी आंट के साथ, और बताती हैं कि जो फादर प्रीस्ट था उन्होंने कभी कोई इनके लिए ट्रबल नहीं क्रिएट की, इनको बड़े अच्छे से इनके साथ वो रहता था। और उसके बाद बताती हैं कि जब उसके एंड डेज चल रहे थे फादर प्रीस्ट की लाइफ के, तो उसकी जो मेंटल हेल्थ है वो ख़राब होना स्टार्ट हो गई थी। एक्चुअली में James joyce ने इस स्टोरी में इतना कुछ हिडन रखा हुआ है कि इतना कुछ पजलिंग है कि हमें जो एग्जैक्ट इंफॉर्मेशन है वो बहुत सारी चीज़ों की नहीं मिल पाती इस स्टोरी में, बट जितनी मिली है हम उसी से जो है ना वो इसको नरेट करते हैं। अब फर्दर स्टोरी में होता ये है कि ये बताती हैं कि किस तरह से उसकी जो मेंटल हेल्थ थी वो ख़राब हो गई थी, और उसके बाद इसकी जो सिस्टर है फादर प्रीस्ट की, ये बताती है कि that there was something gone wrong with him, कि इसके साथ कुछ गलत हुआ था। अब हुआ ये था कि उसने ना चालीस था, इनका एक रिलीजियस कोई कप होता है, जब ये अपनी कोई रिलीजियस सेरेमनीज करते हैं तो वो तब उसको यूज़ करते हैं, तो उसने उसको फ्लोर पे गिरा दिया था। उसके बाद उसको पनिशमेंट दी थी गॉड ने, और वो जो है ना वो खुद ही एक कन्फेशनल बॉक्स था उसमें हंस रहा था खड़ा जो फादर प्रीस्ट है, मीन कि वहाँ पर उसकी मेंटल कंडीशन ठीक नहीं थी, तो एक टाइप का इसको मेरे ख्याल में कोई पनिशमेंट मिली हुई थी। तो इसकी सिस्टर ये बताती हैं, और यही उसने कोई सिन किया था जिसकी वजह से उसको सज़ा मिली हुई थी। तो यहाँ पे ये स्टोरी है वो ख़त्म हो जाती है। अब स्टोरी यहाँ पे ख़त्म होती है, बट मैं आपको प्रीस्ट का थोड़ा सा करेक्टर एलेबोरेट कर दूँ तो एक्चुअली में वो कोई इतना अच्छा प्रीस्ट नहीं था, या फिर गुड नेचर प्रीस्ट हम ये कह सकते हैं वो नहीं था। उस प्रीस्ट में बहुत सारी इवल थी, मीन्स के वो करप्टेड था, उसमें वो जैसे टबैको पीता था, उसके बाद वो वैसे प्योर कैथोलिक चर्च को रिप्रेजेंट नहीं करता था जैसे एंशिएंट टाइम में, ट्रेडिशनल टाइम में चर्च होता था। मीन्स के विद इन the time जो चर्च है वो भी करप्ट हो गया, आयरिश सोसाइटी भी करप्ट हो गई। तो उस चीज़ को इसमें डीपर सेंस में जो है वो डिस्कस किया गया है। अब आते हैं अपने थीम्स की तरफ। थीम्स में हमारे सामने सबसे पहले है the utility of education, कि एजुकेशन का जो यूज़ है, कि एक रिलीजियस एजुकेशन है और एक दूसरी एजुकेशन है, उसका जो बेटर यूज़ है वो किस तरह से करना है। जैसे कि हमारा नरेटर कंफ्यूज्ड होता है कि उसको जो भी प्रीस्ट ने एजुकेशन दी है वो उसको यूज़ कर सकता है अपनी लाइफ में कि नहीं, या फिर उसको कैसे वो यूज़ करेगा। अथॉरिटी एंड करप्शन, जो कि हम चर्च को रिप्रेजेंट करते हैं यहाँ पे। डेथ, ग्रीफ एंड मॉर्निंग, जो कि क्योंकि प्रीस्ट की डेथ हुई है तो इस पूरी स्टोरी में हमें जो उसकी दोनों सिस्टर्स हैं वो डेथ, ग्रीफ और मॉर्निंग, ये तीनों चीज़ें जो है ना उनके करेक्टर से नज़र आता है। तो ये इंपॉर्टेंट तीन थीम्स हमने इसमें डिस्कस की है। उसके बाद इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की तरफ आते हैं। What is the significance of the title the sisters? Sisters का इसको जो टाइटल है वो क्यों दिया गया है? क्योंकि ये जो स्टोरी है हमें जो प्रीस्ट का करेक्टर है वो इंट्रोड्यूस कौन करवाता है हमारे सामने, उनकी सिस्टर्स ही हैं। जब नरेटर और उसकी आंट उसकी डेथ पे जो है ना वो प्रीस्ट के घर जाते हैं तो प्रीस्ट की सिस्टर्स नैनी एंड अलीजा दोनों जो है ना वो इस करेक्टर के बारे में हमें बताती हैं कि प्रीस्ट का जो करेक्टर है वो कैसा था। तो इसलिए इसकी टाइटल की सिग्निफिकेंस इस हवाले से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि उसकी जो सिस्टर्स है वो नरेट कर रही हैं प्रीस्ट को हमारे सामने। उसके बाद second important question, what is the message and conveyed ideas in the James Joyce the sisters?
इसमें मैसेज क्या है और आइडियाज़ क्या हैं। सबसे पहला करप्शन, कि किस तरह से चर्च जो है वो करप्टेड हो गया, किस तरह से जो प्रीस्ट है उसको एक गुड मैन, नोबल मैन समझा जाता है, यहाँ पे उसको गॉड के बहुत ज़्यादा करीब समझा जाता है, वो भी जो है वो टबैको का यूज़ कर रहा है, वो भी करप्शन कर रहा है। आयरिश सोसाइटी किस तरह से करप्टेड हो चुकी है, ये दो हमें थीम्स बहुत ज़्यादा इसमें मिलते हैं। उसके बाद आगे हमारा जो क्वेश्चन आता है, what is the structure of the Sisters from James Joyce Dubliners, कि इसका स्ट्रक्चर क्या है, इसका स्ट्रक्चर क्या रखा है राइटर ने। मीन्स के the sisters जो कि dubliners में इनकी शॉर्ट स्टोरी I थी, उसका जो स्ट्रक्चर है वो into the midst of the things है। मीन्स के जो स्टोरी का ओरिजिनल टेक्स्ट हम पढ़ें तो वो मिड से स्टार्ट होता है, जो स्टोरी का इंट्रोडक्शन जो दिया गया है, तो उसका हमें इंट्रोडक्शन भी नहीं पता और हमें स्टोरी का एंड भी नहीं पता। तो स्टोरी में क्यूरियोसिटी रखने के लिए, हमारा इंटरेस्ट डेवलप करवाने के लिए James joyce ने इस टेक्निक को यूज़ किया है। इसको लॉन्ग क्वेश्चन एज आपने करना है तो आप इसके फर्दर जो है वो डिफरेंट डिफरेंट टेक्निक्स ढूंढेंगे और then उनको लिखेंगे। उसके बाद हमारे पास लास्ट है, what is the theme of the paralysis in the Sisters from Dubliners by James Joyce. अब जैसे कि प्रीस्ट को जो है वो पैरालिसिस हुआ था उनकी डेथ से पहले, उसके स्ट्रोक्स हुए थे, उसके बाद उनकी डेथ होती है। उसके बाद जब ये इसकी आंट और इस नरेटर जो है ये दोनों प्रीस्ट के घर जाते हैं, वहाँ पर कुछ खाने की कोशिश करते हैं, उनसे खाया नहीं जाता क्योंकि वहाँ का इन्वायरमेंट ऐसा होता है, तो उन पर भी पैरालिसिस हो जाता है। तो पैरालिसिस की जो डिफरेंट डिफरेंट इवेंट्स हैं ना वो इस स्टोरी में आए हैं और इस तरह से इस टेक्निक को जो है वो यूज़ किया है। फर्दर James joyce ने दिखाया है किस तरह से जो रिलीजन है उसमें जब करप्शन हो जाती है तो वो किस तरह से पैरालिसिस कर देता है सोसाइटी में, लोगों में, और किस तरह से Irish society within the time जो है वो पैरालिसिस में जाती जा रही है, कि पैरालाइज्ड होती जा रही है। इस चीज़ को भी इसमें इन्होंने डिस्कस किया है। ये हमारे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे। इन क्वेश्चंस के अलावा जब भी आप किसी एग्ज़ाम की तैयारी करें तो उसके लिए आपने कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को हमेशा याद रखना है। सबसे पहले उस स्टोरी की summary को बहुत अच्छे से रीड करें, उसके करेक्टर्स को, उसके थीम्स को, उसके सिंबल्स को। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं किसी भी चीज़ के। उसके बाद उसके टाइटल की सिग्निफिकेंस, के टाइटल क्यों यूज़ किया है राइटर ने इसमें, उसके बाद उसका जो टेक्निक उसने कौन सी यूज़ की है, स्ट्रक्चर क्या यूज़ किया है, इस चीज़ को डिस्कस करें। जो इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं वो यही होती हैं। इस तरह से आप अपने क्वेश्चन को जो है वो कवर कर सकते हैं और अच्छे मार्क्स जो हैं वो ले सकते हैं। तब तक वीडियो को लाइक और शेयर और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thanks for watching my channel.